हाई फ्रेंड्स एक बार फिर स्वागत है आपका चैनल मिशन मार्केटिंग में और हर पेस्ट कंट्रोल करका सपना के एक छोटा सा घर हो अपना एक खुबसूरत शहर में तो उसी शहर में जहां घर है वहां थोड़ा सा व्यापार भी हो तो बहुत अच्छा है एक तरफ शहर की चकाचौन में जगमगाता हुआ शहर दूसरी तरफ उसी शहर में काम के लिए भटकता हुआ एक व्यापारी जो करता है पेस्ट कंट्रोल आज हम पेस्ट कंट्रोल बिजनस में पेस्ट कंट्रोल का बिजनस कैसे लाना है और कैसे उसको target करना है marketing skills के बारे में कुछ आपको विशेश चीजे और tricks बताएंगे जिससे आपका business grow करना शुरू कर देगा देखिए वैसे तो आप जो है अपने हिसाब से target करते ही हैं लेकिन फिर भी मैं आपको suggest करूँगा कि जो hotels हैं restaurants हैं और साथ में banquet hall है ऐसे जो place हैं वहाँ पे आप अपनी visit जो हैं वो बढ़ाएं किसी भी तरीके से याम दाम दन भेद लगा करके entry करें वहाँ जो staff है उससे मिले और मिलते वक्त एक चीज का विशेश ध्यान रखें कि जो भी आप marketing करने के लिए जा रहें आप कुछ ऐसी चीजे carry करें जो वहाँ impact डाल सके जैसे कि आपके साथ में एक service बोई हो तो ज़्यादा बहतर है अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आप एक demo करके दिखा सकते हैं और मौका मिले तो demo करने की पूरी कोशिश करना कुछ हिस्से में जरूर demo देना ताकि आप अपनी services जो हैं वो perform कर सके काम मिलना नहीं मिलना ये अलग बात है लेकिन आप अपना प्रदर्सन जब तक नहीं करेंगे तब तक सामने वाले को कैसे judge होगा कि वो जो पहले service ले रहा ता वो भेतर है जर्नली जो है आप मालिया कुछ भी नहीं लेके गए हैं तो कम से कम at least आपके पास जो है जो कोलिन वाली बोतल होती है जिससे सीसे और टेबल साफ करते हैं वैसी एक बोतल हो उसमें आप जो है कुछ chemical जो है इमीडा टाइप डाल करके रखें जिससे की जो है वो orderless भी हो और result effective भी हो आप कुछ न करें खाली जो है उसकी टेबल को ही साफ करवा दीजिए बोले देखिए हमारे product के results जो है इससे भी आपको महसूस होगा results कोलिन ने नहीं देना है results देना है इमीडा ने और यह आपको उसको नहीं समझाना है कि हमने इसमें इमीडा दिया हुआ है आपने तो सिर्फ जो है वो demo के तोर पे काम कर देना है कहीं कोई glass खिड़की सीसा है वहाँ आपको कर देना है और वो demo के लिए कहता है तो फिर demo वो है जो आप लेकर के गए है उसके थुरू करवा देना है सर्विस जरूर कोशिस करें कि आप दे भले ही आपको वो सर्विस के पैसे नहीं मिल रहे है आपको फिरी में demo देना पड़ रहा है लेकिन जहां भी आप जा रहे हैं बिना demo के जो है ना रहे हैं देखिए कुछ करेंगे तो कुछ पाएंगे और करने के लिए सिर्फ demo ही आपके पास रास्ता है हाला कि customer वोलाने के लिए और भी तरीके हैं परचार, promotion जो होता है वो online, offline दोनों तरीके से होता है canopy लगा करके होता है जो traditional तरीके हैं handbill होते हैं, banners लगाए जाते हैं या फिर जो है, newspaper के थूरू advertisement किया जाता है offline कुछ magazine वगरा भी जो है locally publish होती हैं उसमें भी आप add डाल सकते हैं तो वो सारी परकिरियाएं अलग हैं लेकिन जो आपने जाकर के खुद मिलकर के demo दे दिया वहाँ chances जो हैं आपके 75% बढ़ जाते हैं कि काम आपको मिलने की संभावना है तुरंत भी नहीं मिलेगा तो जब भी उसके यहां कोई समश्या आएगी और पहले बाले wonder से वो जो है परिशान होगा तो आपको याद कर सकता है ये possibilities बनती हैं लेकिन आप जाई नहीं रहे हैं एंट्री नहीं मिल लिए साब मुलाकात नहीं हो रही है गार अंदर नहीं जाने दे रहे हैं वो सारे रास्ते आपको ढूनने की कैसे आपको अंदर मेन आदमी तक पहुँचना है आप जो है Facebook का इस्तमाल करते हैं whatever you have to do but आपको मिलना है तभी जाकर के आपका जो है कारोबार बढ़ेगा और इस कारोबार को बढ़ाने के लिए जैसे ये सिगमेंट मैंने आपको बताया वैसे आप स्कूल में भी जा सकते हैं आप कहेंगे साब स्कूल में तो कोई पैस कंट्रोल कराता ही नहीं है मैं मानता हूँ कि इतना बड़ा स्कूल है उसमें पैस कंट्रोल वो नहीं कराते हैं लेकिन ओफिस में तो कुछ कराते होंगे जाडू पोछा करते होंगे सी से साफ करते होंगे जो फर्स है उसको क्लीनिंग एजेंट की जरूत पढ़ती होगी यूरीन पोर्ट में डालने के लिए टैबलेट्स लेते होगे ये कुछ जो है हाउस होल्ड प्रोडक्ट ऐसे हैं जो वो लोग लेते हैं जरूत पढ़ती है फिनाईल की जरूत पढ़ती है आपको मार्केट से उठा के ही तो देना है और बिना पैकिंग का देना है अपने हिसाब से जैसे मैंने समझाया था कि उसमें जो है मोडिफाइड प्रोडक्ट बना करके देना है आपने प्रोडक्ट दिया उन्होंने इस्तमाल किया उनके हैं रिजल्ट्स बैतर हैं फिर भी वो पैस कंट्रोल नहीं करा रहे हैं लेकिन उनके घर में तो प्रॉब्लम आती होगी यह दिए उनके ओफिस में महसूस हो रहा है कि कुछ असर है और बैतर है तो स्कूल से जो बिलिंग आपकी हो रही थी वो तो हो ही रही है स्कूल में जो स्टाफ हैं उनको उनके घर पर सर्विस दी जा सकती है इस्टार्टिंग में एक या दो लेगा धीरे धीरे बढ़ेंगे आपके एरिया में हो सकता है दस बीस पंदरा स्कूल हूँ सब में कॉंटेक्ट कीजिए कोई कंपिटिशन नहीं है स्कूल में कोई पैस क स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं मच्छर, छिपकली, चूहें, कॉक्रोज होते हैं बस आप उनको कैसे कंवेंस करते हैं और कितने कम खर्चे में वहां काम कर सकते हैं यही आपका जो है मंत्रा रहेगा आप अच्छे से करेंगे, जल्दी होगा, बहतर होगा वाप मिलेगा होटल्स की तरह जो है वो PG भी काम कर रहे हैं PG वाले भी जो है पेस्ट कंट्रोल की शेमाइन लेते हैं उनके यहां बैड़ वक्की बहुत समझाएं रहती एरिया कंजेस्ट्रिड होता है फ्लो डारेक्ट बना रहता है सन लाइट आती नहीं है तो चुहें कोक्रोच मच्छर मखी पूरा फुल इसकोप होता है वहां भी सर्विसी जाती है आज कर क्लाउड किचन चल ला हैं क्लाउड किचन में जो है वो खाना तयार होता है तो वहां भी इसी तरीके की जो है आपकी requirement रहती है demand हर जगा है बस आपका approach करने का तरीका और ढूंडने का सही होना चाहिए direction काम बन जाएगा तो मैं उमीद करूँगा कि आज की tips जो हैं आपके business को गुरू करने में योगदान देंगी और इसी के साथ जो है हम समापति की और चल रहे हैं नए वीडियो के साथ कल फिर मिलेंगे धन्यवाद